दुनिया में लड़कियां चाहे कहीं भी पैदा हो अपनी खूबसूर्ती को बरकरार रखने के लिए वो अपना सारा पैसा लुटाने को हमेशा तयार रहती है नमश्कार दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाला हूँ जिसे सुनकर आपके पैरो तले की जमीर के सकते जाएगी हमारे सीरम का सीट इंग्रीडियंट है यूमन फीटस येस यूहर्द मी राइट मां के पेट में पलता बच्चा मां के पेट में जब बच्चा पलता है तब उस पर सूरज की रौष्णी नहीं पड़ती इसले उस बच्चे का प्लाज्मा बहुत प्यॉर होता है उसी प्ला कि नमबर 2009 को बायो एज में ये रिपोर्ट किया गया कि सैन फ्रैंसिको की एक कोस्मेटिक्स कंपनी जिसका नाम नियो क्यूटिस है उसने ये एडमिट किया कि उसने एज एन इंग्रीडियंट अपने ब्यूटी प्रोड़क्स के अंदर अबोर्टीड मेल फीटस का यूज किया है ये प्रोड़क्ट मनौफैक्चर किया गया था पेटेंट प्रोसेश्चिन प्रोटीनस के द्वारा और इसका यूज किया जाना था प्रोसीजिस और एंग्जाइमा के लिए बट अन सुप्राइजिंग्ली इसका यूज एक एजिग क्रीम की कि तरह यह जा रहा था Children of Gold for Life ये एक watchdog group है जो कि monitor करता है fatal material को medical products में उसे nucleotics के सभी products को bycard करने का एलान किया जब उन्हें ये पता चला कि ये company aborted male fetus का अपने beauty creams के अंदर यूज़ कर रही है actual में ये protein obtained किया गया था postage stamp size rectangular skin से जो कि लिया गया था एक 14 weeks के aborted male fetus से जो कि स्वीजर लैंड में हुआ ये revolutionary treatment cellular regeneration के लिए cold treatment का यूज़ करता था Dr. Alexis Carroll ने बताया कि जब हम young tissues को old tissues के उपर apply करते हैं तो वोने regenerate करने की capability रखते हैं ये cells human fetus से लिए जाते हैं इसलिए independent होते हैं और कोई भी antibody को carry नहीं करते हैं जिसकी वज़े से इस treatment में allergic कोई भी reaction होने का खत्रा बिल्कुल कम होता है Neocutics ने अपने trademark ingredient PSP जिसको processed skin cell proteins भी बोलते हैं उन्होंने ये argue किया Fatal cell line was harvested in a responsible ethical manner for use in treating several dermatological engineers यहां तक company ने अपने आपको उन researcher से compare किया जिन्होंने polio की दवाई बनाने के लिए kidney cells का use किया था इस ingredient को develop किया गया University of Lawson में जो कि Switzerland में है एक 14 week old baby fetus जिसको university hospital में abort किया गया और Swiss university को donate कर दिया गया इस बच्चे का abortion करना बहुत जरूरी था due to some medical conditions as a statement Neocutics company ने अपने argument में थी उन्होंने ये भी आर्गू किया कि इस donation को hospital medical ethics committee और Swiss law के according approve किया गया Neocutics company ने ये भी insist किया कि सिर्फ ये एक donation उनके products के लिए काफी है वहीं इसके opposite में ये argument किया गया कि एक cell को आखिर कितने लंबे समय तक use किया जा सकता है लेकिन Neocutics company ने अपनी website पर साफ साफ mention किया no additional fatal biases will ever be required काफी लोगों ने ये accuse किया कि जो company है वो PSP ingredients के नाम पे लोगों की attention को draw कर रही है अपने cosmetic products के उपर जबकि company ने PSP ingredients का development burns और skierings के लिए किया था पर ऐसा करते करते उन्होंने एक restoring aging skin का ingredients त्यार कर लिया वहीं अगर price की बात करें तो इस company के products का price दूसरी company के products के comparison में बहुत ज़्यादा difference था one ounce bottle of bio restorative day cream का price करीब 120 dollar था जो कि अपने आप में बहुत बड़ा amount है time to time ऐसे काफी सारे allegations aborted clinics के उपर लगाए गए कि वो fatal bodies को cosmetics company को sell कर रही है April 1980 में Swiss franchise border first guard ने 100 of pounds frozen aborted pre-born babies से भरे हुए truck को रोका जो bills के according several French cosmetic companies को cosmetics products बनाने के लिए भेजा जा रहा है इस तरह की खबरे French newspaper में हमेशा आती रहती थी क्योंकि इनका यूज ब्यूटी प्रोड़क्स में किया जाता था और ये फ्रेंच में बहुत हाई प्राइस पर सोल्ड होता था इसके बाद human fatal cells का यूज का यूज का आफी cosmetics companies, food and beverages companies and medical industry में testing production से लेकर final product तक किया जाता था एक्शुल में fatal cells का यूज 1930 से किया जा रहा है cell को obtained करने के लिए aborted fetus को death के बाद collect किया जाता है generally ये एक biotechnology company, university जब medical center द्वारा किया जाता है इसके बाद इन्हें alphanumeric name दे दिया जाता है food and beverage industry, biotech company, cernemax use करती है cell line hek293 for research of new flavors and addictives to be clear, fatal cells को food और beverages में add नहीं किया जाता है बलकि वो flavor receptors का use करते हैं kidney cells में as tireless test testers जो कि 1970 में female fetus का abort किया गया था कुछ companies जो इस company के साथ मिलकर अपने product बनाती हैं उनके नाम है अजीनो मोटो, नैसले, एंड फर्मिंच craft, Pepsi और Comble Soup जैसी company ने इनके साथ अपना contract cancel कर दिया क्योंकि ये नहीं चाहते थे कि इनके किसी भी product में fatal cells का use किया जाए vaccines के बात करें तो chicken pox, rubela और single acid vaccines हैं जिनके लिए fetal cells का use किया जाता है present में हम बात करें तो दो cells का use कर रहे हैं vaccine बनाने के लिए पहले है W138 जो की develop किया गया था 1962 में from the lung tissue of a fetus aborted at 3 months दूसरा है MRC-5 जो की develop किया गया था 1966 में from the lung tissue of a fetus aborted at 3.5 months इन cells को आज भी vaccines बनाने के लिए use किया जा रहा है पचास साल के अंदर दो abortion allowed है vaccines को prepare करने के लिए against all of these disease एक estimate की बात करें तो सिर्फ W138 cell line से करीब 11 million लोगों को मरने से बचाया गया है जो कि अपने आप में बहुत बड़ा number है to be clear vaccine के अंदर fatal tissue नहीं होते है इतना सब कुछ इतने सालों से हो रहा है लेकिन इसके बाद भी इन चीज़ों के बारे में बहुत कम लोगों को पता है fatal tissue spotlight में तब आया जब कुछ controversial videos by the center of medical progress बहार आई बट यह attention भी काफी नहीं थी for example FDA cosmetics company की ingredients list को चाहती नहीं है जिसकी वज़े से neocotix जैसी company यह freely admit करती है similarly Sinomex जैसी food companies इनको low concentration में एड़ करके artificial flavor का नाम दे देती है जिससे consumer उनको easily trace ही नहीं करभाता है vaccine manufacturer की अगर बात करें तो वो ingredients list को provide करते हैं लेकिन कभी भी patient short लगवाने से पहले उसकी list को कभी भी check नहीं करता है और अगर यह list publish होती भी है तो इसे ingredients की list में alphanumeric code से publish किया जाता है जिसका customer को कोई ग्यान नहीं होता इसको लेकर rules और regulations भी बनाए गए है For example, एक pregnant lady से abortion से पहले उसकी tissue या blood को use करने के लिए उससे पहले पूछा जाता है Under the uniform animatic act, it is a federal crime to buy or sell the tissue of a baby बट इसको लेकर कोई भी exact regulation नहीं है कि उसकी tissue को किस purpose के लिए use किया जाएगा कुछ लोग vaccine का सोच के इसको donate करते हैं और बाद में इनका परियोग cosmetic products में किया जाता है आज भी बहुत सारी ओड़ते new catics company के product को use करती है ये जाने बिना कि actual में वो किस चीज़ से बनाया गया है Cosmetic products में fetal tissue को use करने के मामले में Europe, United States से भी काफी आगे निकल गया है Mid 90's में काफी सारी investigation होई England और France में जिसमें पाया गया aborted babies को क्लीनिक्स cosmetics company को sell कर रहे थे beauty products में use करने के लिए और ये companies उनका खुले आम advertisement कर रही थी ये बता कर कि इनके अंदर fetal tissue का use किया गया है इससे पहले मोस्को के काफी सारे youth जो की wealthy थे इस प्रोसेस के लिए तड़प रहे थे जो aging process को reverse कर सके Ukraine में गरीब शहरों में और तोर लड़कियों के साथ ऐसा बहुत होने लगा early 2000 की रिपोर्ट में ये बताया गया कि डोक्टर को इस चीज के पैसे दिये जाते थे कि वो औरत को जा करके ये बोले कि जो उसका बच्चा है वो स्वस्थ होने के बजाए विक्रित है इसके बाद उन्हें एबोर्शन के लिए भेज दिया जाता था जिसके अवशेशों के उसे 100 रूबल तक मिलते थे इसके बाद डोक्टर उन्हें रशन कोर्परेशन को 5,000 रूबल तक बेच देते थे ये कोर्परेशन उन्हें काट कर, ग्राइंड करकर, उनका पेश्ट बनाकर, उनको ब्यूटी प्रोड़क्स में अड़ करकर, सैलून्स पर सैल करते थे और ये ब्यूटी सैलून्स इस ट्रीटमेंट की कोश्ट 10,000 रूबल तक रखते थे और वहां की रिच वूमेंज पर इससे कोई परक नहीं पड़ता था कि इससे कोन मर रहा है या कोन जी रहा है 2005 की एक इंस्पैक्शन रिपोर्ट में ये पाया गया कि सिर्फ मोस्कों में 41 क्लीनिक्स ऐसे थे जो इस ट्रीटमेंट को प्रोवाइड कर रहे थे और अंदाजा था कि ऐसे और भी क्लीनिक्स होंगे पैक्ट ये है कि हुमन सैल्स का यूज किया जा रहा है पर इसमें इश्यू ये है कि इस ट्रीटरंस को मार कर प्राप्ट किया रहे है एक तरफ से देके तो इसका मैंडिसिंस और वैक्सिंस में यूज किया जा रहा है जिससे कि करोड़ों लोगों की जान बच रही है और दूसरी तरफ abortion करके इंसेल्स का यूज करना कहीं न कहीं गलत लगता है अगर एक youth people से इंसेल्स को लिया जाए तो इससे उसकी जान नहीं जाती है इसलिए उन्हें research और utilize करना ethical लगता है इसके अलावा natural reason से अगर किसी के मौत होती है तो उससे इन इसल्स को प्राप्त किया जा सकता है इसी चीज के उपर एक new movie आई है जिसका नाम है ये शोधा जिसे आप Amazon Prime पर देख सकते है साथ ही किन प्रोड़क्स में पैटल सेल्स का यूज किया जाता है उसकी PDF आपको description में मिल जाएगी गाइस अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कर दो साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो थोड़ा सा प्यार दिखाओ गाइस बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं आपने थोड़े सिर्फ प्यार की जुरत है जिसे हमें मोर्किवेशन मिलता है इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो